मम्मी जी, मैं ठंडी चाय कैसे पी लूँ? दस मिनट चाहती हूँ अपने लिए केवल, वो भी किसी से बर्दाश्त नहीं होता। जैसे ही इशिता अपना चाय का कप लेकर बैठती, सासू माँ ने आवाज़ लगा दी। इस वजह से झुंझला रही थी। इशिता ने चाय छोड़कर सासू माँ को मंदिर में प्रसाद दिया और चाय पीने के लिए टेबल पर आई। अभी कप होठों तक पहुंचा ही था कि रितेश की आवाज़ आई, इशिता जल्दी मेरा नाश्ता लगा दो, बहुत देर हो रही है ऑफिस के लिए। लो पी लो चाय। इशिता झुंझलाकर रसोई की तरफ चल दी। चाय का कप टेबल पर रखा। सबको बताना चाह रहा था कि इशिता ने अब तक मुझे छुआ भी नहीं है। ये कहानी है इशिता जैसे हजारों औरतों की, जो सुबह से उठकर काम में लगी रहती हैं, जिन्हें सुबह से एक कप चाय पीना भी नसीब नहीं होती। उस पर सबका यही राग, क्या मना करते हैं तुम्हें चाय पीने के लिए? ये तो कहानी है सुबह की, जब घर में हर काम की जल्दी रहती है, लेकिन शाम को, शाम को क्या समस्या है, कौन सी जल्दी होती है जो शाम के समय भी एक औरत को चाय नसीब नहीं होती। आइए शाम की समस्या से रूबरू होते हैं। सासू माँ और अपनी चाय लेकर इशिता हॉल में बैठी ही थी कि इशिता डिनर में आलू पनीर के कोफ्ते बना लेना। जी मम्मी जी। तो ज़रा आलू उबलने रख दो, इतनी देर में आलू उबल जाएंगे। आलू गैस पर रख कर आई तो सासू माँ फिर बोली, पहले रितेश को पनीर लाने के लिए फ़ोन कर दे वरना भूल जाएगी। रितेश को फ़ोन किया तो रितेश ने साथ में मिस्सी रोटी, वेजिटेबल रायता, पापड़ और सलाद की इच्छा रख दी। इतनी देर बाद करने के बाद चाय तो बर्फ़ हो चुकी थी और चाय का कप इशिता को मुंह चढ़ा रहा था। सासू माँ तो अपनी चाय पीकर पार्क में टहलने चल दी। इशिता वहीं खड़ी सोचती रही कि इस सब में गलती किसकी है, शायद उसकी खुद की है, क्योंकि घर के लोगों को तो जब कोई आदमी वक्त बेवक्त काम करने को तैयार खड़ा हो तो सब उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते ही हैं। आज इशिता ने एक फ़ैसला लिया। अगले दिन इशिता सुबह दस मिनट पहले उठी और काम निपटाकर सासू माँ के लिए प्रसाद तैयार करके रसोई में ही रख दिया और अपना चाय का कप लेकर अपने कमरे में आ गई। वहाँ सुकून से बैठी और अपनी पसंद के गाने चलाकर आराम से चाय पीने लगी। सासू माँ से पहले ही बोल दिया था कि प्रसाद तैयार करके रसोई में रख दिया है, वो पूजा करने से पहले प्रसाद ले लें। आज कमरे में चाय पीते हुए रितेश के साथ थोड़ी सी गुफ्तगू हो गई तो आज इशिता बहुत अच्छा महसूस कर रही थी। ना ही आज उसे झुंझलाहट महसूस हो रही थी। उस समय तो सासू माँ ने कुछ नहीं कहा। शाम को भी इशिता सासू माँ को चाय देकर अपना कप लेकर अपने कमरे में आ गई।
शाम के पाँच बज रहे थे और इशिता चाय की चुस्कियों के साथ अपने कानों में ईयर प्लग लगाकर गानों का मज़ा ले रही थी। उधर आज सासू माँ को चाय अकेले पीनी पड़ी। पार्क में भी आज वो इशिता में आए बदलाव के बारे में सोचती रही। शाम की चाय पीकर इशिता तरोताज़ा महसूस कर रही थी। फिर वो रसोई में डिनर की तैयारी करने के लिए आ गई। आज मूड अच्छा था, मन ही मन गाने गुनगुना रही थी। तो जब रितेश घर वापस आया, उसके खिले हुए चेहरे को देखकर अपनी थकान भूल गया। आज क्या बात है मैडम, आज ही बिजली कहाँ गिरने वाली हैं? इतने दिनों से दोनों के रिश्तों में काम की व्यस्तता से जो उदासीनता ला दी थी, वो भी आज गायब होकर प्यार और खुशी के बाहर से खिल उठी थी। सासू माँ समझ नहीं पा रही थी, इशिता ने एक ही दिन में उनके बनाए मकर जाल को काट दिया था। इतने दिन से जो दोनों को दूर रखने की उनकी प्लानिंग कामयाब हो रही थी, आज उस पर पानी फिर गया। एक दो दिन इशिता का रूटीन इसी तरह चलता रहा तो सासू माँ परेशान हो गई। वो रितेश से बोली, बेटा मैं अकेले बैठकर चाय पीती हूँ, बहू तो अपनी चाय लेकर अपने कमरे में जाकर बैठती है, उसे कोई मतलब नहीं होता कि मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत है। रितेश ने इशिता की तरफ देखा तो इशिता बोली, मम्मी जी मुझे सुकून के दस मिनट चाहिए, मैं शांति से बैठकर चाय पीना चाहती हूँ। पूरे दिन बिना आराम के घर के काम करती हूँ, केवल चाय के समय दस मिनट अपने लिए चाहती हूँ, उसमें भी किसी को क्या प्रॉब्लम है? क्या सबके काम उसी दस मिनट में ज़रूरी होते हैं? चार महीने हो गए मेरी शादी को, लेकिन आज तक मैं ढंग से चाय नहीं पी सकी। या तो ठंडी चाय एक घूंट से गले में उतार लो या फिर चाय पीने का इरादा ही छोड़ दो, क्योंकि बहू को तो चाय पीने का हक ही नहीं है। आप हमेशा मेरी ठंडी चाय को देखकर कहती हो, मैंने कब मना किया है तुम्हें चाय पीने को? मना भी नहीं किया, लेकिन ठंडी चाय मैं कैसे पी लूँ? इसलिए मम्मी जी आप चाहे कुछ भी हो, मुझे भी अपने लिए समय चाहिए, तो मैंने अपनी चाय पीने के लिए दस मिनट तय कर लिए हैं। इशिता की बात सुनकर रितेश ने कहा, मम्मी मुझे लगता है इशिता ठीक कह रही है, घर के काम उसे संभालने हैं तो काम करने का समय भी उसे ही संभालने दो, उसे भी अपने लिए समय निकालने दो। चार दिन से उसमें आए बदलाव से मैं भी खुश हूँ, अब मैं ऑफिस में बेफिक्र काम करता हूँ, कहकर रितेश वहाँ से उठकर चला गया। सासू माँ देखती रह गई, क्योंकि अब उनके पास इशिता के बात का कोई जवाब नहीं था। दोस्तों, अधिकतर घरों में यही होता है कि बहू को हर समय कुछ ना कुछ काम बताने रहते हैं।
वो चाय या खाने या नाश्ते के लिए भी बैठे तो भी सबको भारी दिखता है, इसलिए बहू को कदम तो उठाना ही पड़ता है।